जय हिंद साथियों, town physical and motivation academy में आपका स्वागत है। आज आपको हम एनए भर्ती के बारे में पूरी जानकारी देने के लिए आए हैं, क्योंकि तमाम लड़कों के दिमाग में बहुत सी गलतफहमियां भर चुकी हैं। तो आपको पूरी डिटेल्स एक एक करके जानकारी आपको हम देंगे। आप वीडियो को बिना भगाए देखिए, क्योंकि यदि आपने वीडियो को भगाया तो आप जानकारी आधी अधूरी जानकारी लेकर के आप फॉर्म में भरने समय गलती कर जाएंगे। इसलिए आपको इस पूरी वीडियो को अच्छे ढंग से देखना है। आप पूरी वीडियो को समझिए, किसको भरना है किसको नहीं भरना है, कब तक भरना है, क्या क्या मांगा, हर एक चीज़ आप इस चीज़ को जानिए, उसके बाद ही फॉर्म को आप भरिएगा। दोस्तों इसके बारे में पूरी जानकारी देखिए। इंडिया रिक्रूटमेंट रैली नोटिफिकेशन 2022-23, headquarter recruiting zone Lucknow, Lucknow की तरफ से भर्ती निकली गई है। और ये जो भर्ती चलनी है 10 दिसंबर से 24 दिसंबर तक ये भर्ती चलेगी और नर्सिंग असिस्टेंट पे भर्ती होनी है। नर्सिंग असिस्टेंट पे होगी भर्ती डोगरा रेजिमेंट सेंटर अयोध्या में, अयोध्या में भर्ती चलनी है। और इसका जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप W W dot join Indian army dot N I C dot in पर जा कर के आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसका रजिस्ट्रेशन का जो डेट है 4 अक्टूबर से लेकर के 2 नवंबर के बीच में आपको फॉर्म भर देना है। और देखिए यहाँ पे नीचे दे रहा है eligible candidate of all district of Uttar Pradesh and Uttarakhand, यानी कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के सभी लड़कों के लिए। और किनको भरना है किनको नहीं भरना है, आप इस सब चीज़ के बारे में आपको जानकारी देने जा रहे हैं। देखिए और दूसरा चीज़ इसमें अब एक एक जानकारी आप लेते जाइए। यहाँ पे देखिए दिया है एज के बारे में, और एज की रही बात मेरे दोस्त, आपको 25 साल तक के जितने लोग हैं सबको भरना है। तो देखिए यहाँ पे दे रहा है वन टाइम एज रिलैक्सेशन, यानी कि सिर्फ एक बार आपको मौका दिया जा रहा है कि जिनकी उम्र 25 साल है वो लोग भी भर सकते हैं। इसके बाद आपको 25 साल का मौका नहीं दिया जाएगा। इसमें दिया है जो लड़के भी भरना चाहते हैं 25 साल की उम्र तक, वही लोग वो लोग भर सकते हैं। इसके बाद 23 साल उम्र कर दी जाएगी। आगे आइए आपको दिखाते हैं रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको बता ही चुके हैं, ज्वाइन इंडियन आर्मी एनआईसी पे जाकर के आपको फॉर्म भरना है। और इसका डेट जो है 4 अक्टूबर 2022 से लेकर के 2 नवंबर 2022 तक। उसके बाद यहाँ पे दे रहा है आप प्रिंट आउट एडमिट कार्ड जो निकलने की डेट है इसमें 15 नवंबर से आप एडमिट कार्ड निकाल सकते हैं। आगे आपको दिखा रहे हैं आगे इसकी जानकारी। तीसरी चीज़ यहाँ पे है Dogra regimental centre Ayodhya admit card for the rally will be send through registered email. हाँ, ईमेल आईडी आप लोग वही ईमेल आईडी दिया करिए जो आप ईमेल आईडी यूज करते हैं। बहुत से लड़के क्या गलती करते हैं, ईमेल आईडी तो देते हैं लेकिन ईमेल आईडी अब किसकी ईमेल आईडी दे दी है, कौन सा नंबर उसमें लगाया है, उनको जानकारी नहीं रहती। आप छोटी छोटी गलतियाँ मत किया करिए। आप कि उसी मेल आईडी पे 15 नवंबर से 25 नवंबर के बीच में दे रहा है, आ, उनके रजिस्टर्ड जो ईमेल आईडी है उस पर एडमिट कार्ड उनका भेज दिया जाएगा। उसके बाद चौथी चीज़ यहाँ पे दे रही है, देखिए अब इसकी पूरी जानकारी एक एक जानकारी यहाँ पे लेते जाइए। देखिए यहाँ पे दे रहा है एजुकेशन, एजुकेशन के बारे में टेन प्लस टू, यानी कि जिन लड़कों का intermediate pass in science with physics, chemistry, biology and English with minimum fifty percent marks in aggregate, यानी कि आपको हर एक विषय में आपको पचास परसेंट मार्क्स लाना है। फिर उसके बाद मिनिमम चालीस परसेंट इन ईच सब्जेक्ट, हर सब्जेक्ट में चालीस परसेंट नंबर आपका रहना चाहिए और बायोलॉजी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे एज के बारे में देखिए, साढ़े सत्रह से लेकर के पच्चीस साल की उम्र के लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। बॉर्न बिटवीन एक अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे से लेकर के एक अप्रैल 2005, बोथ डेट्स इंक्लूडेड, यानी कि एक अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे से लेकर एक अप्रैल 2005 के बीच के जितने लोग हैं सभी लोग फॉर्म भर सकते हैं जिनका बायोलॉजी सब्जेक्ट है। और यहाँ पे देखिए दे भी दे रहा है, the upper age limit has been relaxed from 23 years to 25 years as one time, यानी कि सिर्फ एक बार आपको जो ये 23 साल से 25 साल का उम्र जो दिया जा रहा है, सिर्फ एक बार ये मौका आपको दिया जा रहा है। इसलिए मेरे भाई जी जान लगा दीजिए ताकि इस भर्ती में आपको सफलता मिल जाए। उसके बाद यहाँ पे दे रहा है फिजिकल स्टैंडर्ड्स, इसके बारे में अब आप जान जाइए। जिनका रिलेशन वगैरह है, सर्टिफिकेट वगैरह जो कुछ भी है, स्टेट स्पोर्ट वगैरह सबको सबको जिनका स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट उनको हाइट में दो सेंटीमीटर का छूट मिलता है, चेस्ट में भी तीन सेंटीमीटर का छूट मिलता है, जिनका जिनका रिलेशन को एक सेंटीमीटर और वेट में दो केजी और जिनका सर्टिफिकेट है उनके लिए पाँच के जी वेट यहाँ पे उसमें छूट मिलता है। तो ये सब चीज़ें हैं। फिर उसके बाद नीचे चलते हैं स्पेशल फिजिकल स्टैंडर्ड में, अब आपको लेकर के चलते हैं। देखिए यहाँ पे 1600 किलोमीटर की दौड़ जो है आपको up to five minute forty five second में, यानी कि पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड में पूरा करना है। बीम बीम दस बीम मारेंगे चालीस नंबर, ध्यान दीजिएगा दस बीम मारेंगे आपको चालीस नंबर मिलेगा, यानी कि एक बीम का चार नंबर मिलता है, दस बीम मारेंगे तब चालीस नंबर। जो लड़के नौ बीम मारते हैं उनको तैंतीस नंबर मिलता है, यानी कि एक बीम नौ मारने का सात नंबर कटता है और मारेंगे तो चार नंबर मिलता है। इसलिए मेरे भाई ध्यान दीजिए, बीम आपको दस अच्छे ढंग से मारना है। और नौ फुट का जो गड्ढा होता है, जिग जाग होता है, इन सब चीज़ों में आपको ध्यान देना है। तो दोस्तों और यही फिजिकल टेस्ट था, फिर उसके बाद मेडिकल टेस्ट होगा। तो बाकी की जानकारी आप लोग जिनको जो चीज़ ना समझ में आया होगा वो लोग फ़ोन करके या तो जैसे भी जानकारी लेना चाहें आप मुझसे जैसे संपर्क कर सकते हैं, ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर जैसे भी संपर्क कर सकते हैं, इस चीज़ की जानकारी ले सकते हैं। तो आप लोग ध्यानपूर्वक इस फॉर्म को भरिएगा और सर्टिफिकेट वगैरह के बारे में जो जानकारी उसको हम अगली वीडियो में बता देंगे, लेकिन फ़िलहाल में आप अपना फॉर्म भर दीजिए सभी लोग। जय हिंद दोस्तों। तो अगली वीडियो में डॉक्यूमेंट क्या क्या लेकर के जाना है, ज़रूरत वाले जो भी डॉक्यूमेंट होंगे उसकी भी उसकी वीडियो हम बना देंगे, आप लोग देख लीजिएगा। All the best, thank you.